हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए और मन लगा के एकदम पढ़िए, क्योंकि बहुत ही कम समय अर्थात दो से तीन दिन बचा हुआ है। तो इस दो तीन दिन में तैयारी इतनी जोरदार करिए कि स्टेट एकदम क्लियर हो जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि आज जो मैं मैंने मोस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चन हंड्रेड दिए थे, वो भी विदाउट आंसर। मैंने इसलिए दिया था कि आपका ये समझिए एक पेपर है और चेक कर लें इसमें कि आप ए, कितना क्वेश्चन आप सही कर सकते हैं। उसका मैं आंसर इस क्वेश्चन में बताते चल रहा हूँ, आप इसे अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा और पढ़ने के बाद से जैसा भी होगा वैसा अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं या अपने आप का मूल्यांकन कर सकते हैं। ये स्टार्ट करते हैं, फटाफट देखते जाइएगा क्योंकि टाइम आपके पास भी कम है और हमारे पास भी कम ही है। देखिए, फर्स्ट हमारा क्वेश्चन दे रहा है कि अधिकार शुल्क अर्थात रॉयल्टी अकाउंट है। थोड़ा सा ये टाइपिंग मिस्टेक इन्होंने कर दिया है, शुल्क होना चाहिए, शुक्ल लिख दिया गया। अधिकार शुल्क है, कौन सा खाता है? वास्तविक खाता, वास्तविक खाता, नामात्र खाता, इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा खाता है? जो अधिकार शुल्क खाता होता है, रॉयल्टी अकाउंट हमारा नाममात्र का खाता होता है। अगला दिया गया है कि मृत्यु किराया, मृत्यु किराए को कहते हैं। तो देखिए मृत्यु किराए, सॉरी न्यूनतम किराए को कहा जाता है, मिनिमम रेंट हमको, जिसको एम आर कहा जाता है, मिनिमम रेंट को स्थिर किराया और मृत किराया दोनों कहा जाता है, इसलिए इसका ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दे रहा है अधिकार शुल्क की गणना की जाती है। बताइए जो अधिकार शुल्क होती है उसकी गणना किस बेस पे की जाती है? दैनिक आधार पर, मासिक आधार पर, उत्पादन बिक्री के आधार पर, अर्थात ये चारों ऊपर का तीनों ऑप्शन सही होगा। बताइए किस आधार पर की जाती है? तो यहाँ पे उत्पादन के भी आधार पर किया जाता है और बिक्री के भी आधार पर किया जाता है, इसलिए ऑप्शन इसका सी सही होगा, क्योंकि उपयुक्त तो दोनों दिया नहीं गया है। अगला बढ़ते हैं इसमें, ये क्वेश्चन आपको पहले हम मैं एमसीक्यू में दे भी चुका हूँ कि सांख्यिकी अनुमानों और संभावनाओं का विज्ञान है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, ये किसके द्वारा दिया गया है? तो बाडिंगटन महोदय के द्वारा दिया गया। अगला है प्रकाशित आंकड़े कहलाते हैं। जो प्रकाशित आंकड़े कहलाते हैं वो कौन से आंकड़े होते हैं? मैं मैंने पढ़ा के बताया था कि जो भी प्रकाशन कराया जाएगा, चाहे वो प्रकाशित स्रोत हो या अप्रकाशित स्रोत हो, द्वितीय समंक कहलाते हैं, क्योंकि प्राथमिक समंक तो मूल आंकड़े होते हैं। फिर यहाँ भी दिया है वह प्राथमिक समंक होते हैं, मौलिक अमौलिक दोनों इनमें से कोई नहीं, तो सही ऑप्शन है कि मौलिक होते हैं। बहुलक होता है, बहुलक वह चीज होता है जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक बार बार हो, अर्थात प्रेक्षण जिसकी आवृत्ति सबसे अधिक हो उसी को हम बहुलक कहते हैं। अगला दिया है कि आठ नंबर हमारा क्वेश्चन है कि सांख्यिकी माध्य जो चरम मानों से प्रभावित नहीं होता है, ठीक ना, सांख्यिकी मान <clears throat> माध्य जो चरम मानों से प्रभावित नहीं होता है वो क्या कहलाता है? माध्य, माध्यिका, हरात्मक माध्य, गुणोत्तर माध्य। देखिए सब जल्दीबाजी में थोड़ा सा बना है, थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा आप लोग, कहें से कि टाइपिंग में मैंने जिनसे टाइपिंग कराया था तो बहुत कुछ हिंदी टाइपिंग जानते ही कितना लेंदी होता है, लेकिन फिर भी क्योंकि डेली बाय डेली आपका स्टडी मटेरियल बनना बनना है, ऐसा नहीं कि पहले से बना कर रखा गया है, भाई रोज़ कंटेंट बनाते हैं, रोज़ आपको प्रोवाइड करते हैं। तो सांख्यिकी माध्य जो चरम मानों से <clears throat> प्रभावित नहीं होता है वो कौन सा माध्य है? तो वो आपका माध्य है माध्यिका। कौन सा ऑप्शन सही है? बी। अल्प असममिति आवृत वितरण की स्थिति में निम्न में से कौन सा सही? अल्प असममिति आवृत वितरण की स्थिति में कौन सा सही नहीं सही है? बताइए इसमें से सही कौन सा दे रहा है? तो सही ऑप्शन है भूयिष्ठक इक्वल टू होता है। आपको पढ़ाए थे कि एक बहुलक का वैकल्पिक सूत्र होता है कि z equal to three m minus two x bar. वही चीज यहाँ पे दे रहा है कि भूयिष्ठक इक्वल टू थ्री माध्यिका माइनस टू एक्स बार। अगला दिया है कि ये एडिटिंग का क्वेश्चन है कि अंकेक्षक का उद्देश्य होता है। अंकेक्षक का क्या उद्देश्य होता है भाई? अंकेक्षक यही न करता है कि जालसाजी जो होता है पता लगाता है, लिपिकीय अशुद्धियों का पता लगाता है, सैद्धांतिक अशुद्धियों का पता लगाता है, अर्थात सही पूरा है, अर्थात ऑप्शन डी सही है। ग्यारह नंबर में कह रहा है कि एक कंपनी के अंकेक्षक को हटाया जा सकता है। एक कंपनी के ऑडिटर को किस कंडीशन पे कौन हटा सकता है? तो एक कंपनी के अंकेक्षक को प्रबंध संचालक, संचालक, संचालक मंडल, आम सभा, बताइए कौन सा हट, कौन हटा सकता है? वैसे तो देखा जाए कि एक कंपनी के अंकेक्षक को केवल आम सभा द्वारा हटाया जा सकता है। आम सभा मतलब समझ रहे हैं ना, अंशधारियों की सभा। बाईस सॉरी बारह नंबर क्वेश्चन में निम्नलिखित में से कौन से अंकेक्षक के रूप में नियुक्त हो सकता है? माने ऑडिटर किसको नियुक्त किया जा सकता है? एक कंपनी, एक व्यक्ति, साझेदारी फर्म, सभी। तो भाई ऑडिटर आपसे बता दें कि ऑप्शन बी सही होगा कि एक आदमी को ही नियुक्त किया जा सकता है। अगला है, एक अंकेक्षक होता है। एक अंकेक्षक कौन सा होता है? चौकसी करने वाला कुत्ता, चौकसी माने होता है रखवाली। शिकारी कुत्ता, क्रोधी कुत्ता, लालची कुत्ता कौन सा होता है भाई? जो एक अंकेक्षक होता है वो रखवाली करने वाला कुत्ता होता है। यह उल्लेख कहाँ किया गया है ये भी याद रखिएगा, किंगस्टन कॉटन मिल्स में किया गया है। ठीक है, अगला दे रहा है कि सूचना देकर साझेदारी समाप्त की जा सकती है। वो कौन सी साझेदारी है जिसको सूचना देकर समाप्त की जा सकती है? यदि साझेदारी ऐच्छिक होती है तो सूचना देकर समाप्त की जा सकती है। ठीक है ना। अगला दिया गया है कि एक अभ्यस्त को किसी साझेदारी फर्म का साझेदार, बताइए, बनाया जा सकता है कि नहीं बनाया जा सकता है, कि सभी साझेदारों की सहमति से लाभ के लिए बनाया जा सकता है? ये ऑप्शन सही है। एक बृहद आकार की बृहद आकार के उद्योग की स्थापना के लिए सर्वश्रेष्ठ प्रणाली कौन सी है? एक बड़े आकार की फैक्ट्री या की स्थापना के लिए सबसे बेस्ट तरीका कौन सा है? कंपनी, साझेदारी, एकल साझेदारी कौन सा है? सहकारी कौन सा है? संयुक्त स्कंद कंपनी का होना जरूरी। फिर अगला है कि भारतीय रेलवे का संगठन स्वरूप कैसा है? देखिए देखिए ये स्वरूप है, साव रूप लिखा है, टाइपिंग में काफ़ी मिस्टेक है भाई, वो भी फटाफट इतना कंटेंट डेली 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 देना तो भाई प्रेशर है तो भाई थोड़ी सी मिस्टेक हो ही जा रही है, लेकिन आप लोग पढ़े लिखे होशियार हैं, उसको एडजस्ट कर लीजिएगा। तो कह रहा है कि भारतीय रेलवे का संगठन स्वरूप कैसा होता है? तो बताइए, भारतीय जो रेलवे होता है उसका स्वरूप कैसा होता है भाई? वो विभागीय उपक्रम है। जीवन बीमा का संगठन स्वरूप कैसा होता है? जीवन बीमा एक सार्वजनिक निगम है, माने पब्लिक कॉरपोरेशन है। अगला है कि कंपनी, ध्यान दीजिएगा, कंपनी अधिनियम कब लागू हुआ? बताइए, कंपनी अधिनियम कब लागू हुआ? चूंकि यहाँ पे जो दिया है, यहाँ 1956 वाले का उल्लेख नहीं किया गया है, यहाँ पे दो हज़ार ते-, दो हज़ार तेरह का उल्लेख किया गया है। तो कंपनी अधिनियम जो 2013 लागू हुआ था, एक अप्रैल 2013। अगला है कि एक कंपनी का निर्माण किया जा सकता है। बताइए कंपनी का निर्माण कैसे होता है? एक सामान्य कानून द्वारा किया जा सकता है। ऑप्शन बी सही। आप लोग मिलाते जाइएगा, कितना सही जानते हैं। अगला है कि ऋण पत्र शोधन, ऋण पत्र शोधन प्रीमियम खाता है। ऋण पत्र शोधन प्रीमियम खाता कौन सा खाता है भाई? ये एक टाइप की लाइबिलिटीज होती है। अगला है कि आधा तो नीचे चला गया है। ऋण पत्र शोधन कोष विनियोग पर ब्याज को क्रेडिट किया जाता है। माने जब ऋण पत्र शोधन कोष विनियोग खाता बनाया जाता है तो वहां पर ब्याज को किस खाते में क्रेडिट किया जाता है? इस क्वेश्चन का मतलब ये। तो ऋण पत्र खाते में बिल्कुल ऑप्शन गलत है। आगे बढ़ते हैं। ऋण पत्र शोधन कोष खाते में यही ऑप्शन सही है, ठीक ना। तो ऑप्शन कौन सा सही है? बी। घरेलू पत्र जो सुपुर्दगी, ठीक ना, घरेलू पत्र जो सुपुर्दगी मात्र से हस्तांतरित हो जाते हैं क्या कहलाते हैं? अब देखिए घरेलू पत्र नहीं होगा, यहाँ पे होगा घरेलू ऋण पत्र, ठीक ना। घरेलू ऋण पत्र या घरेलू पत्र, या ऐसे भी इसको कह सकते हैं कि वे ऋण पत्र जो केवल सुपुर्दगी मात्र होते हैं, तो वो कौन सा भाई ऋण पत्र होता है बताइए? वो वाहक ऋण पत्र होता है। अगला दिया गया है कि निवास स्थान के, इनकम टैक्स का क्वेश्चन है कि निवास स्थान के आधार पर करदाताओं को कितने श्रेणियों में बांटा गया है? निवास स्थान के आधार पर करदाता को तीन श्रेणियों में बांटा गया है, निवासी, असाधारण निवासी, अनिवासी। इसी पे एक और इनकम टैक्स का क्वेश्चन है कि पाकिस्तान में कृषि से आय करमुक्त है। पाकिस्तान में स्थित कृषि भूमि से जो आय होती है करमुक्त होती है, किस दशा में होती है भाई? तो ये आपका ऑप्शन है कि निवासी की दशा में, ठीक ना।
अगला दिया है कि करमुक्त आयों का उल्लेख किस सेक्शन में किया गया है? इसका ये तो गायब हो गया, ये इधर दिया गया। करमुक्त आयों का उल्लेख धारा दस में किया गया है, ऑप्शन बी सही। अगला कह रहा है कि एक सांसद सदस्य को प्राप्त होने वाला दैनिक भत्ता, सांसद सदस्य को प्राप्त होने वाला दैनिक भत्ता क्या है? भारतीय कंपनी का लाभांश है, कृषि आय है, कर योग्य आय है, करमुक्त आय है, बताइए क्या हो सकता है? तो सांसद सदस्य को प्राप्त होने वाला आय क्या होता है? कर मुक्त होता है, अर्थात उस पर टैक्स नहीं लगता है। ऑप्शन डी सही है। देखिए कुछ ना कुछ मिस्टेक थोड़ा थोड़ा लिखने में हुआ है। अगला है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि भारतीय करेंसी जारी करता है। भारतीय करेंसी कौन जारी करता है? ये तो पूरी दुनिया जानती है भाई। कौन जारी करता है? Reserve bank of India. विदेशी विनिमय के नियमन और प्रबंध की शक्ति किसके पास है? भाई किसके पास है? रिजर्व बैंक के पास है। आगे है, विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम लागू किया। विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम कब लागू किया गया था? तो एक जून दो हज़ार। जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद का सभापति होता है। जिला उपभोक्ता संरक्षण परिषद का सभापति कौन होता है? तो जिला आपूर्ति अधिकारी होता है, ठीक ना। ये बिजनेस लॉ का क्वेश्चन है। फिर वहीं से रिलेटेड क्वेश्चन है कि जिला फोरम में अध्यक्ष के अतिरिक्त होने चाहिए कम से कम। जिला फोरम में एक अध्यक्ष के अतिरिक्त कितने मेंबर्स होते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है कि चार मेंबर होते हैं। जिला फोरम के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की जाती है किसके द्वारा भाई की जाती है? राज्य सरकार द्वारा की जाती है। फिर अगला है, विनिमय साध विलेख पत्र अधिनियम लागू हुआ। विनिमय साध विलेख पत्र अधिनियम कब लागू हुआ? एक मार्च अठारह सौ इक्यासी। हुंडी को जाना जाता है जिक्री बिल, खोखा, पुर्जा, इनमें से सभी। तो सही ऑप्शन है सभी। अगला है, विनिमय बिल होता है। विनिमय बिल होता है शर्त रहित, आज्ञा पत्र, प्रतिज्ञा पत्र, मुद्रांकन। बताइए विनिमय बिल क्या होता है? एक आज्ञा पत्र होता है, ठीक ना। अगला है कि कौन सा क्वेश्चन है? सैंतीस। चेक का रेखांकन नहीं कर सकता। सोचिए, चेक का रेखांकन नहीं कर सकता, कौन नहीं कर सकता? चेक का रेखांकन लेखक कर सकता है, धारक कर सकता है, बैंकर कर सकता है, लेकिन एजेंट चेक का रेखांकन नहीं कर सकता है, ठीक ना। वस्तु विनिमय अधिनियम लागू होने की तिथि है। वस्तु विनिमय अधिनियम भाई कब लागू हुआ था? तो वस्तु विनिमय अधिनियम एक जनवरी 1930 को पहली बार लागू हुआ था।
अगला है कि निम्नलिखित माल है, बताना है कि इसमें से माल कौन है, स्टॉक, घास, उगती फसल, इनमें से सभी। बताइए माल को किस श्रेणी में किसको रखा गया है भाई? क्या घास माल है, उगती फसल माल है, स्टॉक माल है? तो इसमें से सब माल है, ठीक ना। फिर कह रहा है कि वस्तु विक्रय अधिनियम लागू होता है। वस्तु, अब एक चीज और यहाँ पे क्वेश्चन है, वैसे अकाउंटिंग की दृष्टि से हम देखें तो यहाँ पे स्टॉक माल होता है, घास आई उगती फसल नहीं होता। लेकिन यहाँ पे हम इनकम टैक्स की दृष्टि से देखेंगे तो इनमें से सभी माल की श्रेणी में आते हैं। अगला है कि वस्तु विक्रय अधिनियम लागू होता है, बताइए वस्तु विक्रय अधिनियम किस चल संपत्ति के बारे में लागू होता है? अचल संपत्ति पर नहीं, ऑप्शन ए सही। अगला है कि भारतीय अनुबंध अधिनियम लागू होने की तिथि है। भारतीय अनुबंध अधिनियम है पहली बार कब लागू हुआ था भाई? देखिए इस पे स्टार भी लग गया, पता चल जाएगा, एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर। अनुबंध की परिभाषा किस सेक्शन में दी गई है? तो अनुबंध की परिभाषा धारा दो जौ में दी गई। अगला है कि ठहराव के लिए आवश्यक है वचन और, ठहराव के लिए वचन के साथ साथ प्रतिफल का भी होना जरूरी होता है। एक ठहराव, एक परिभाषा है, एक ठहराव जो राजनियम द्वारा परिवर्तनीय हो अनुबंध है, वर्णित है। ये अक्सर डेफिनेशन आता है। एक ठहराव जो राजनियम द्वारा परिवर्तनीय है वो अनुबंध है, ये वर्णित है किस सेक्शन में कहा गया? ये कहा गया है धारा दो ज में। अगला है, ये रेशियो एनालिसिस का है, आदर्श अनुपात माना जाता है। आदर्श अनुपात दो संबंधी योग, क्योंकि आदर्श अनुपात ये जिक्र किया गया है चालू अनुपात के संबंध में, ठीक ना। आदर्श तरल अनुपात होता है एक संबंध एक के, अक्सर ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बड़े टिपिकल क्वेश्चन है। निम्न चालू अनुपात का अर्थ है, मैंने ये निम्न दिया गया है उसमें पूछ रहा है कि चालू अनुपात का क्या अर्थ है। चालू अनुपात का अर्थ होता है कार्यशील पूंजी में कमी। कार्यशील पूंजी में निम्न चालू अनुपात, ध्यान दीजिएगा, निम्न चालू अनुपात का मतलब होता है कार्यशील पूंजी में कमी। थोड़ा सा यही पूछा रहता है कि उच्च चालू अनुपात क्या होता है, तो उसमें मतलब होता है कार्यशील अनुपात पूंजी में वृद्धि। तो यहाँ पे निम्न पूछा है तो कमी वाला। दीर्घकालीन शोधन क्षमता इंगित करती है, दीर्घकालीन जो शोधन क्षमता है वह ऋण इक्विटी अनुपात को इंगित करती है।
अगला है कि सकल लाभ अनुपात होता है, सकल लाभ अनुपात होता है। मैं भी अभी लेक्चर में आपको मैं दिया था सकल अनुपात किसके किसके बीच संबंध व्यक्त करता है भाई, सकल लाभ और शुद्ध बिक्री के बीच। मैं बताया था लेक्चर में, देख लीजिएगा मिलेगा। निम्न में से कौन सा कोष का स्रोत है, ये भी मैं बताया था कि कोष का स्रोत कौन माना जाता है। कोष का स्रोत का मतलब पैसा, हमारा कोष की प्राप्ति, वो हमारा है अस्थायी संपत्ति को जब बेच दिया जाता है तो वहाँ कोष का स्रोत हो जाता है। भाई पैसा तो आएगा ही बेचेंगे तो। अगला है, निम्न में से कौन, निम्न में से कौन गैर चालू संपत्ति है। गैर चालू का मत, संपत्ति का मतलब है कि फिक्स एसेट्स, माने नॉन करेंट लाइबिलिटीज को ही गैर चालू संपत्ति कहा जाता है। तो बताइए, ये तो चालू संपत्ति है, ये भी चालू है, ये भी चालू है, तो एक यही है जो चालू संपत्ति नहीं है, तो ख्याति हो। अगला है, कोष प्रवाह विवरण में, कोष प्रवाह विश्लेषण में प्रयुक्त कोष शब्द का क्या आशय है? कोष प्रवाह विवरण में कोष से तात्पर्य होता है चालू संपत्ति माइनस चालू दायित्व, अर्थात कोष से तात्पर्य वर्किंग कैपिटल से होता है। निम्नलिखित में से कौन रोकड़ के अंतर्गत नहीं आता है? बताइए। अस्थायी संपत्ति का क्रय क्या रोकड़ के अंतर्गत आता है? माल का विक्रय क्या रोकड़ के अंतर्गत आता है? अस्थायी संपत्ति का विक्रय आता है? इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान से बताइए, सोचिए। तिरपन नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से कौन रोकड़ के अंतर्गत नहीं आता है। अब यहाँ पे रोकड़ के अंतर्गत नहीं आता है, बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है। यदि इस क्वेश्चन में ध्यान दीजिएगा रोकड़ के अंतर्गत लिखा गया है तो यहाँ पे ये तीनों ही रोकड़ के अंतर्गत आता है, ये नहीं आता। क्यों? बेचते खरीदते हैं तो पैसे का आवागमन होता है, बेचते हैं माल तो भी पैसे का आवागमन होता है, अस्थायी संपत्ति का विक्रय करते हैं तो भी पैसे का आवागमन होता है। तो इनमें से कोई नहीं भला ऑप्शन होगा। लेकिन यहीं पे क्वेश्चन आपसे पूछे कौन रोकड़ का अंतर प्रवाह है, ध्यान दीजिएगा अंतर प्रवाह है, अंतर प्रवाह माने किसके थ्रू रोकड़ आता है, तो वहां पे होगा यह ऑप्शन। अब कौन रोकड़ का बाह्य प्रवाह है, मतलब पैसा जाता है, तो वहां पे ऑप्शन होगा यह। लेकिन इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एक क्वेश्चन एग्जाम में आया था, ये भी बहुत सारे बच्चे इस पे ऑब्जेक्शन भी किए थे, क्योंकि रोकड़ के आगे इस बात का उल्लेख नहीं किया गया है कि अंतर प्रवाह पूछ रहा है कि बाह्य प्रवाह। तो इस दृष्टि से देखेंगे क्वेश्चन की दृष्टि से तो ये आपका आंसर होगा, और अंतर प्रवाह देखेंगे तो हमारा ये होगा, और बाह्य प्रवाह के अंतर्गत देखेंगे तो ये होगा, ठीक है ना। अगला बढ़िए, ये जो क्वेश्चन दिए गए हैं ये बहुत डिफरेंट डिफरेंट एग्जामों में पूछे गए क्वेश्चन हैं। अगला है, कि निम्न में से निम्न में से कौन रोकड़ का बहिर्निर्गमन है? बहिर्निर्गमन है आउटफ्लो। ये पूर्वदत्त लिखा है, मैंने टाइपिंग गड़बड़ी है। पूर्वदत्त व्यय में वृद्धि, रहतिये में वृद्धि, प्राप्त बिल में वृद्धि, अदत्त व्यय में वृद्धि। बताइए कौन सा होगा? बाह्य प्रवहन किसके द्वारा होता है? अदत्त व्यय में जब वृद्धि होती है, अदत्त व्यय का मतलब हो गया कि करंट लाइबिलिटी में जब वृद्धि होती है तो रोकड़ का बाह्य प्रवाह होता है। अगला है कि रोकड़ प्रवाह विवरण वित्तीय आयोजन की किस प्रारूप में सहायता करता है? रोकड़ प्रवाह विवरण है वित्तीय आयोजन जो फाइनेंशियल प्रोविजन करते हैं तो उस किस रूप में सहायता प्रदान करता है? तो ये अत्यंत अल्पकालीन रूप में सहायता प्रदान करता है, क्योंकि रोकड़ शॉर्ट टर्म होता है। अगला है धारा, ये देखिएगा टाइपिंग मिस्टेक है, इसको सही कर लीजिएगा बाबू। ये आपका धारा अस्सी है, ठीक ना, इधर लिख दे रहे हैं कि धारा अस्सी डी डी, इसका मतलब होगा धारा अस्सी डी डी। धारा अस्सी डी डी के अंतर्गत निःशक्त एवं निःशक्त के संबंध में कटौती स्वीकृत कटौती की राशि कितनी होती है? मैंने स्वीकृत कटौती की राशि कितनी होती है? धारा अस्सी डी डी यह बात का कहता है कि ऐसे व्यक्तियों के संदर्भ में कटौती दी जाएगी जो शारीरिक रूप से निःशक्त हैं, असमर्थ हैं, विकलांग हैं, उनके संदर्भ में कितनी कटौती स्वीकृत की जाती है? तो पचहत्तर हजार इनकम टैक्स में आपको पढ़ाए हैं। लेकिन वही गंभीर निःशक्त है तो वहाँ पे एक लाख पच्चीस हजार है, लेकिन इस ऑप्शन के हिसाब से पचहत्तर है। फिर यहीं पे कह रहा है निम्न में से दिए गए किस दान पर हंड्रेड परसेंट कटौती स्वीकृत होगी? तो वह है राष्ट्रीय खेल कोष आयोग में यदि दान दिया जा रहा है तो हंड्रेड परसेंट, बाकी ये तीनों फिफ्टी परसेंट वाले। अगला दिया गया है कि धारा अस्सी सी की कटौती लागू होती है। धारा अस्सी सी की कटौती एक व्यक्ति या संयुक्त हिंदू परिवार की दशा में लागू होती है। अगला है कि अधिकार शुल्क के रूप में, देखिए बार बार शुल्क हो गया, एक जगह टाइपिंग हुआ तो सारे जगह मिस्टेक हुआ, शुल्क है। अधिकार शुल्क के रूप में कम राशि कम राशि से होने वाली हानि के विरुद्ध एक बीमा है। अब आगे देखते हैं क्या है। हाँ, यहाँ कह रहा है ऑप्शन में अल्पकाल राशि, न्यूनतम किराया राशि, स्वयं अधिकार शुल्क, शुल्क देखिए शुल्क है, लघु कार्य राशि। इसमें से सही ऑप्शन क्या होगा भाई? सही ऑप्शन है अल्पकाल राशि। अगला है कि अधिकार शुल्क चुकाया जाता है। अधिकार शुल्क किसके द्वारा चुकाया जाता है भाई? रॉयल्टी कौन चुकाता है? कंपनी द्वारा सरकार को चुकाया जाता है, ठीक ना। रॉयल्टी कौन चुकाता है? नहीं, एक सेकंड, उनसठ है ना, ठीक है। अधिकार शुल्क किसके द्वारा चुकाया जाता है? तो अधिकार शुल्क क्या होता है? प्रकाशक द्वारा चुकाया जाता है। क्यों? क्योंकि देखते होंगे कि जब बुक्स वगैरह लिखी जाती हैं तो बुक्स लिखने के बदल बदले में पब्लिशर द्वारा उस लेखक को जो शुल्क दिया जाता है, जितनी भी पुस्तकें छपेंगी तो उस पर जो एक शुल्क दिया जाएगा उसी को रॉयल्टी कहा जाता है। इसी तरह है कि लघु कार्य शॉर्ट वर्किंग बराबर होता है, ये भी अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि शॉर्ट वर्किंग किसके बराबर होता है भाई? तो शॉर्ट वर्किंग न्यूनतम किराया minus minimum rent minus royalty equal to short working होता है। अगला दिया है कि कॉपीराइट अधिकार शुल्क चुकाया जाता है। कॉपीराइट अधिकार शुल्क किसके द्वारा चुकाया जाता है भाई? प्रकाशक द्वारा लेखक। कौन सा माध्य स्थिति माध्य है, ये भी आपको पढ़ाए थे, तो इसमें जो माध्यिका होती है वो स्थिति माध्य है। अगला है कि श्रेणी में बहुलक की आवृत्ति होती है। श्रेणी में बहुलक की आवृत्ति कब होती है? सबसे कम बार होती है, शून्य बार होती है, सबसे अधिक बार होती है और सभी संभव है। तो गलत इसमें सही क्या है? C option. समूहन रीति संबंधित है भाई, समूहन रीति का प्रयोग तो बहुलक में किया जाता है। अगला है कि ख्याति का मूल्य सर्वाधिक होता है, बताइए किस टाइप की ख्याति का मूल्य सर्वाधिक होता है? कुत्ता, चूहा, एक और बिल्ली भी होगा। तो आपसे मैं बता दें कि बिल्ली के स्वभाव की ख्याति का मूल्य सबसे अधिक होता है। ख्याति के मूल्यांकन की विधि है शुद्ध लाभ विधि, परिचालन विधि, अधिलाभ विधि, पूंजी संचय विधि। तो सही विधि है अधिलाभ विधि। अगला है कि दोहरा लेखा प्रणाली पर सबसे पहली पुस्तक लिखने वाले थे, कौन लिखा था भाई? लुकस पैसियल। दोहरा लेखा प्रणाली के प्रत्येक व्यवहार का लेखा किया जाता है। दोहरा लेखा प्रणाली में किस टाइप के व्यवहार का लेखा किया जाता है? तो ध्यान दीजिएगा कि एक खाते के ऋणी पक्ष में और दूसरे खाते के धनी पक्ष में, क्योंकि डबल एंट्री सिस्टम कहता है कि प्रत्येक ट्रांजैक्शन को हम दो पक्षों में लेखा करते हैं, जिसमें से एक पक्ष को डेबिट और दूसरे पक्ष को क्रेडिट। ऑप्शन डी सही। अगला कह रहा है कि दोहरा लेखा प्रणाली में खतौनी किस अवस्था में की जाती है? खतौनी प्रारंभिक खाते की स्थिति में, अंतिम खाते बनाने पे, सारांश में, वर्गीकरण की अवस्था में। सही ऑप्शन है वर्गीकरण की अवस्था में खतौनी की जाती है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि व्यापार के स्वामी द्वारा व्यक्तिगत प्रयोग के लिए नगद रकम निकाली गई क्रेडिट किया जाएगा। तो भाई क्रय खाता क्रेडिट किया जाएगा, ये नहीं क्रेडिट किया जाएगा कि रोकड़ खाता के क्रेडिट किया जाएगा। ये भी ध्यान दीजिएगा, अक्सर लोगों से मिस्टेक ही हो जाता है। जो हमारा इकहत्तर नंबर क्वेश्चन दिया गया है, थोड़ा सा और नीचे छोटा करें, ये जल्दीबाजी में आप लोग भी गलती किसको कर जाएंगे। देखिएगा, व्यापार के स्वामी द्वारा व्यक्तिगत प्रयोग के लिए नगद रकम निकाली गई क्रेडिट किया जाना चाहिए। यहाँ पे एक वर्ड दिया गया है नगद। जब भी हम ड्राइंग करते हैं तो वहां पे उसके एंट्री हमारी क्या होती है, ड्राइंग अकाउंट डेबिट टू, मान लीजिए कि आप निकाला तो यहाँ पे आपका यदि गुड्स निकालता है तो परचेज लिखा जाता है, लेकिन यहीं पे यदि कैश निकालता है तो यहाँ पे नीचे इसके जगह पे हम क्या लिखते हैं, कैश निकालते हैं। जो चीज़ विड्रॉ करेगा उस चीज़ का नाम क्रेडिट किया जाएगा। मेरी बात समझ रहे होंगे। कैश निकाला जाएगा तो कैश टू कैश क्रेडिट किया जाएगा, और वहीं गुड्स निकाला जाएगा तो टू परचेज क्रेडिट किया जाएगा। दोनों में से कोई एक ही, ये नहीं कि दोनों। तो इस हिसाब से देखेंगे, क्योंकि जल्दीबाजी में आप तुरंत परचेज लगा देंगे तो रोकड़ खाता इधर गया भाई, हम्म, तो ये है, इसका कौन सा होगा, रोकड़ खाता। अगला कह रहा है कि उधार बिक्री निम्न में से किसमें अवलिखित किया जाता है। जब भी उधार बेचा जाता है तो बिक्री बही में लिखा जाता है, और उधार खरीदा जाता है तो क्रय बही में लिखा जाता है। अगला है कि रोकड़ विक्रय किसमें दर्ज किया जाता है, माने रोकड़ बेचा जाता है तो किसमें दर्ज किया जाता है, तो रोकड़ बही में किया जाएगा। अगला है विक्रय पर दिया गया बट्टा है। विक्रय पर जो दिया गया बट्टा होता है वो क्या कहलाता है, वह लाभ हानि खाते के डेबिट में जाता है। क्रय वाला कहाँ जाता है, ट्रेडिंग के डेबिट में जाता है। एक ग्राहक फर्म में ऋण के लिए साझेदार का दायित्व, माने एक साझेदारी फर्म में ऋण के लिए साझेदार का क्या दायित्व होता है, संयुक्त होता है, व्यक्तिगत होता है, संयुक्त व व्यक्तिगत होता है, सीमित होता है, क्या होता है? तो सही ऑप्शन है संयुक्त और व्यक्तिगत दोनों होता है। अगला दिया है, यदि आहरण की तारीख न बताई गई हो तो आहरण पर ब्याज कितने महीने के हिसाब से लगेगा? तो जब आहरण की तारीख न दी गई हो तो वहां छह महीने के हिसाब से लगेगा। अंतिम खाते व विवरण पत्रों से तात्पर्य है। अंतिम खाते से यहाँ क्या तात्पर्य है भाई? चिट्ठा, लाभन खाता, व्यापार खाता अर्थात सबसे संबंधित। अगला दिया गया है कि व्यापारिक खाता है। व्यापारिक खाता कौन है? एक नाम मात्र का खाता है। व्यापार खाते का शेष दर्शाता है, क्या दर्शाता है? कुल लाभ अथवा हानि। कुल लाभ का मतलब ग्रॉस प्रॉफिट और शुद्ध लाभ का मतलब नेट प्रॉफिट। तो व्यापार खाता कुल लाभ माने ग्रॉस प्रॉफिट दिखाता है और लाभ हानि खाता शुद्ध लाभ नेट प्रॉफिट दिखाता है, ठीक है ना।
अगला दिया है कि भारत में प्रथम लेखांकन प्रमाप कब घोषित किया गया था? डेट याद कर लीजिएगा, नवंबर सेवेंटी नाइन। समता अंशधारी एक कंपनी का क्या होता है ये तो सभी लोग जानते हैं, मालिक होता है भाई, स्वामी होता है। समता अंशधारी क्या होता है? कंपनी का स्वामी होता है। पूर्वाधिकार अंश वे हैं, क्या है ये भी पढ़ा के आपको बताया। पूर्वाधिकार अंश वे हैं जिन पर निश्चित दर से लाभांश प्राप्त करने और समापन की दशा में पूंजी वापसी का पूर्वाधिकार होता है। अगला दिया है कि एक कंपनी में वापसी खरीद का किससे संबंध है? वापसी खरीद का संचयी और गैर भागी और परिवर्तनीय ऋण पत्र से है, ठीक ना। अगला है अधिकृत पूंजी से आशय। अधिकृत पूंजी से क्या आशय है भाई? अंश पूंजी की अधिकतम राशि जिसे निर्गमित किए गए अधिकृत किया गया है, मतलब कि ऐसी राशि जिसे हम रजिस्ट्रेशन कराते समय अपने कंपनी की पार्षद सीमा नियम में जिसका उल्लेख किया गया है उसे अधिकृत पूंजी कहा जाता है। यहाँ बने निर्गमित करने से पहले उसको एक और ऑप्शन होना चाहिए, रजिस्टर्ड कराया गया है, इसीलिए इसे रजिस्टर्ड पूंजी भी कहा जाता है, ठीक है। अगला है प्राप्ति और भुगतान खाता है। भाई प्राप्ति और भुगतान खाता कौन सा खाता है? वास्तविक खाता है। प्राप्ति और भुगतान खाते का सारांश होता है, रोकड़ बही की तरह होता है, ठीक है। अगला दिया है कि यदि किराया क्रय पद्धति के अनुसार बिका हुआ माल वापस होता है तो विक्रेता की पुस्तकों में क्रेडिट किया जाता है। क्या क्रेडिट किया जाता है? माल वापसी खाता क्रेडिट किया जाता है। किराया क्रय पद्धति में जोखिम हस्तांतरित होता है। भाई किराया क्रय पद्धति में जोखिम कहाँ हस्तांतरित होता है? अंतिम किस्त चुकाने तक रहता है, उसको चुकाएगा तब जाकर वो मालिकाना हक मिलेगा उसको। अगला है लेखांकन मानक बोर्ड, ये कहाँ गया? अच्छा उधर है। लेखांकन मानक बोर्ड की स्थापना हुई, ये यहाँ दिया है, बाकी इधर दिया गया। लेखांकन मानक बोर्ड की स्थापना भारतीय चार्टर्ड अकाउंटेंट संस्थान द्वारा की गई थी। खुदरा या लघु रोकड़ बही का शेष है। खुदरा और लघु रोकड़ बही का जो शेष होता है एक टाइप की संपत्ति होती है। अगला दिया है कि खाते का वर्गीकरण एवं संग्रहण किया जाता है। खाते का जो वर्गीकरण और संग्रहण है वो खाता बही में किया जाता है। तलपट किस बही में से तैयार किया जाता है? तो तलपट जो होता है खाता बही से तैयार किया जाता है। अगला क्या दिया है? दोहरा लेखा प्रणाली सर्वाधिक लोकप्रिय है क्योंकि किस वजह से लोकप्रिय है? यह पूर्ण और वैज्ञानिक प्रणाली है। विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम कब लागू हुआ था भाई बताइए? विदेशी विनिमय प्रबंध अधिनियम कब लागू हुआ था? एक जून 2000 को लागू हुआ था। फिर विदेशी विनिमय व नियमन एवं प्रबंध की शक्ति किसके पास है? तो सीधे जानते ही होंगे आरबीआई के पास है। अगला है अंकेक्षक का आशय है। अंकेक्षक किसको कहते हैं?
ठीक ना। अब यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक और है, अंकेक्षक का आशय, अंकेक्षक नहीं है ये अंकेक्षण है, ध्यान दीजिएगा, अंकेक्षण। मेरे पास भी इतना टाइम नहीं मिला कि मैं चेक करूं। अंकेक्षण से आशय, अंकेक्षण से क्या तात्पर्य है? लेखा पुस्तकों की विशिष्ट परीक्षण या जांच से। Institute of chartered accountant of India की स्थापना एक स्वायत्त संस्था के रूप में हुई। कब हुई थी भाई बताइए? एक जुलाई उन्नीस सौ उनचास। इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है कि इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट अधिनियम लागू हुआ। भाई बना था उन्नीस सौ उनचास में, तो लागू कब होगा? तभी ना होगा, उन्नीस सौ उनचास में होगा। स्वायत्त संस्था के रूप में हुई। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है। ये स्वायत्त संस्था जानते हैं किसको कहा गया है? ये कहा गया है कि भारत में लागत लेखांकन, ध्यान दीजिएगा, स्वायत्त संस्था का यहाँ का ये भी एक एग्जाम में पूछा गया था, ऐसे ही बच्चे काफी कंफ्यूज हो गए थे। स्वायत्त संस्था के रूप में हुई थी, इसको कहा जाता है लागत लेखांकन। लागत लेखांकन, लागत लेखांकन सबसे पहले जो लागू हुआ था ये उन्नीस सौ चौवालीस में हुआ था। ये अधिनियम के रूप में बना उन्नीस सौ उनसठ। तो ये चूंकि एक एग्जाम के क्वेश्चन है वहां से लिया गया है इसका, तो इसका सही ऑप्शन उन्नीस सौ चौवालीस होगा। और लास्ट हमारा क्वेश्चन है कि इसी से रिलेटेड है, कास्ट एंड वर्क अकाउंटेंट अधिनियम लागू हुआ। देखिए कास्ट अकाउंटेंट जो शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौवालीस में, लेकिन लागू जो हुआ नाइनटीन फिफ्टी नाइन में लागू हुआ था, ठीक ना। अभी इसमें भी है, उसके आगे यहाँ पे भी वर्क हुआ है, लेकिन अब लागू की बात आई तो फिफ्टी नाइन होगा। इस तरह ये आप लोग का हंड्रेड एक समझिए कि प्रैक्टिस सेट था, आप लोग इससे मैच कर लीजिएगा कि आप लोग का कितना क्वेश्चन सही हुआ है, कितना गलत हुआ है। यदि आप मेहनत कर रहे होंगे और आपके क्वेश्चन अच्छे सही हुए होंगे तो समझिए कि बहुत अच्छी स्थिति में है, क्योंकि यह सारे पेपरों से थोड़ा-थोड़ा क्वेश्चन कलेक्ट किया गया। तो ये तो आज पहला टेस्ट सीरीज था, अगला टेस्ट सीरीज भी कल आपको मिल जाएगा शाम तक, रात में आप इसका आंसर की आप दे सकते हैं। ये केवल प्रैक्टिस के लिए है ताकि आप जान जाएं कि भाई कि हम कितने पानी में हैं, ठीक है। तो इसी तरह आप लोग लगे रहिए और ये ध्यान में रहिए रखिए कि हमको किसी भी तरह एग्जाम पास होना है, ठीक है। तो आप लोग के लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, तो थोड़ा मेरे लिए भी आप लोग मेहनत कर दीजिए। ऑल the best, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।